क्योंकि कभी लाइफ में आप किताब लिखते हैं तो आपकी जितनी कहानियां हैं आप लोगों के सामने रखते हैं, तो ये आपको कुछ बचा के रखते हैं।
कुछ कुछ बचा के रखते हैं।
आ, लेकिन मैं कहूँगा पहली बार जब मैं Narendra Modi जी से मिला वो है 1990 रथ यात्रा। आ, मुझे वहाँ, मैं यंग जर्नलिस्ट था, आपकी तरह युवा था, और आ, युवा पर आप हंसते क्यों, युवा है वो। देखिए आपकी एक
वो वो मेरे युवा होने पे शक नहीं कर रहे हैं, वो आपके रश्क पर हंसते हैं।
नहीं नहीं, I am forever 18, मैं 18 साल का हमेशा रहूंगा।
फॉरएवर 80।
वन, वन एट, एक, वन एट, एट्टी तो शरद पवार और सब है, मैं वन एट हूँ।
अच्छा अच्छा,
पर ऐसा है कि Modi जी को मैं पहली बार मिला 1990 जब रथ यात्रा हो रही थी। आ, रथ यात्रा सोमनाथ से अयोध्या जानी थी। एक बार सूरत में देर शाम को हम वहां रुके थे और वहां हमें फैक्स मशीन नहीं मिल रहा था। अब कितने लोगों को मालूम है कि एक जमाने में फैक्स मशीन के जरिए हम स्टोरी भेज देते थे, टाइप करके उसे फैक्स कर दीजिए। अब फैक्स मशीन वहां चल नहीं रहा था उस जगह में, उस होटल में। Modi जी ने देर रात 10 बजे होटल में आकर वापस उस फैक्स मशीन को चलवाया। वहां कोई एक टेक्नीशियन मिल गया था, उसको चलवाया। वो हमारे साथ बैठे जब तक हमारी कॉपी नहीं गई, और उसके बाद हमारे साथ बैठकर उन्होंने कुछ खाना पिया, पिया। आज आप कहते हैं ना Modi जी media के लिए एक्सेसिबल नहीं है, वही Narendra Modi जी देर रात 11-12 बजे तक पत्रकारों के साथ बैठे जब तक हर पत्रकार की कॉपी नहीं पहुंची अपने ऑफिस में। अब ये देखिए समय समय की बात है।
नहीं नहीं, समय की नहीं, ये भी बात है ना जो Narendra Modi और उनके समर्थक हमेशा कहते हैं कि दिल्ली स्थित media की एक लॉबी उनको लेकर हमेशा बायस्ड रही और इसलिए 2014 के बाद उन्होंने उस तरीके को ही हटा दिया और सीधे संवाद और सोशल media पर ज़्यादा जोर दिया। उस पर क्या कहेंगे आप?
नहीं, मैं देखिए आप 2014 को मत लीजिए, इसका मापदंड है 2002 के दंगे जो हुए।
हम्म।
Modi जी 2001 अक्टूबर में गुजरात के मुख्यमंत्री बनते हैं। ऐसा नहीं, उन, उन्होंने जो उस उसके एक महीने पहले सितंबर के महीने में उन्होंने एक डिबेट शो किया था मेरे साथ, बिग फाइट करके एक प्रोग्राम हुआ करता था, जो नवंबर, हमने सितंबर के महीने में 9/11 जब दो प्लेन न्यूयॉर्क में टकरा गए थे इस्लामिक टेररिज्म पर, जबकि उस प्रोग्राम पर बाकी बीजेपी नेता आए ना आए इस पर सवाल था। Modi जी ने कहा इस सब्जेक्ट पर कर रहा हूं, मैं आ रहा हूं। नौ ग्यारह और इस्लामिक टेरर, ये सब्जेक्ट लेकर वो आए थे लास्ट बार। इसके बाद वो कहीं भी डिबेट शो पर नहीं गए। एक महीने बाद वो मुख्यमंत्री होते हैं। एक बार वो मुख्यमंत्री बनते हैं, उनके साथ लगातार संपर्क रहता है, वो media के साथ संपर्क तोड़ते नहीं हैं। 2002 की घटना है, हम Modi जी की इन, का interview करते हैं, उनकी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, दंगे हो रहे हैं, वो मुझे एक interview देते हैं। वो interview तब की टेप हम हमारे ऑफिस ले जाते हैं और देखते हैं कि टेप खराब हो गई है। अब आप सोचिए, Modi जी का interview किया, टेप खराब हो गई, हमें अपलिंक करना है, नहीं कर पाते हैं। मैंने Modi जी को फोन किया, सर एक प्रॉब्लम है, आपका interview किया लेकिन वो टेप खराब हो गई है, क्या हम आपका interview दोबारा कर सकते हैं? वो कहते हैं अच्छा टेप है, आ जाइए। देर रात हम पहुंच जाते हैं उनके घर गांधीनगर, और गांधीनगर में वो हमें देर रात 10 बजे रात को interview देते हैं। अब आप सोचिए, आज आप कह रहे हैं ना कि Modi जी media से संपर्क 2014 के बाद नहीं, 2002 तक वो लगातार देते रहे। उनको लगा कि media मेरे खिलाफ नाइंसाफी कर रही है। अब अगर दंगे हो तो जो मुख्यमंत्री हैं उन पर सवाल उठेंगे, लेकिन उनको लगा कि आप केवल एक एक एजेंडा लेकर आए मेरे खिलाफ। तो मैं तो सरप्राइज हो गया क्योंकि 2007 में जब मेरे पिताजी की मौत का देहांत होता है, first person to call me up is Modi ji. Rajdeep ji मैं बहुत दुखी हूं, कुछ चाहिए बताइएगा। अब आप सोचिए, अब आप आज मुझे जो भी कहें, अब जमाना बदल गया।
मैं कुछ नहीं कह रहा हूं, ये सब आप खुद ही, मैं तो पूछ रहा हूं सर।
क्या नहीं नहीं, तो एक एक Modi जी हैं, जैसे मैंने कहा ना, ये नेताओं को आप ब्लैक एंड व्हाइट मत देखिए, इनके कई रूप होते हैं और वो एक एक जमाने में आपके साथ अच्छे रहेंगे, न, शायद वो संपर्क कभी टूट जाता है। निन्यानवे या 2000 की बात है, अर्नब गोस्वामी और मैं एक साथ एक प्रोग्राम करते थे। अब आप सोचिए उसका आवाज क्या होगा, उस नॉइज लेवल उस प्रोग्राम।
कौन कौन?
फिर से
हाँ, कौन कौन सर,
तब
बुलवा दीजिए।
कौन कौन था?
अर्नब गोस्वामी और मैं, अर्नब गोस्वामी देखिए यही है ना, पत्रकार भी अपने अलग अलग रूप लेते हैं, कोई एक रूप बदलते रहते हैं।
फिर जनता पूछेगी, Rajdeep जी, जनता पूछेगी Rajdeep ने कितने रूप बदले।
हम सब मेरे दोस्त, दोस्त ये दुनिया बहरूपियों की है,
वाह,
अब ये दूसरा हो गया, एक बिच्छू, एक बिच्छू, दूसरा बहरूपिया।
कई कई रूप होते हैं। तो निन्यानवे दो हजार की बात होगी, दस बजे रात का प्रोग्राम हुआ करता था न्यूज आवर, और तब बहुत कम चैनल हुआ करते थे। तो हमारे जो गेस्ट थे वो स्टूडियो आते थे, हमारे पास भी इतने साधन नहीं थे कि सबके पास जूम तो था ही नहीं, ओबी भेजे ये कुछ नहीं कर सकते थे। तो हम एक डिबेट प्रोग्राम कर रहे थे, राजेश पायलट, स्वर्गीय राजेश पायलट थे, और विजय कुमार मल्होत्रा जो दिल्ली के एमपी थे, उन्होंने मनमोहन सिंह को हराया था एक चुनाव में।
आखिर में आठ बजे हमें मैसेज मिलता है विजय कुमार मल्होत्रा की पेट में दर्द है, नहीं आ पाऊंगा। तो हमारी जो गेस्ट कोऑर्डिनेटर है वो कहती है सर क्या करें, तो अर्नब कहता है सर प्रोग्राम कैंसिल कर देते हैं, how can we do only one guest, केवल कांग्रेस से नहीं चलेगा। मैंने कहा हाँ ठीक है, लेकिन अभी भी मेरे एक व्यक्ति हैं जिससे मैं फोन पे बात करके पूछ सकता हूं कि आएंगे क्या। तो मैंने Modi जी को फोन किया, तो Modi जी ने कहा, वो तो बड़े चतुर आदमी तब भी थे, कि आपका गेस्ट कैंसिल हुआ होगा। मैंने कहा हाँ सर आपको आना है लास्ट मिनट। तो उन्होंने તમારી ज़रूरत છે। ऑलवेज रिमेंबर, लाइफ में कभी अगर आपको उस व्यक्ति की, आ, की उस नेता की भाषा समझ में आए ना, तो उसी भा, भाषा में उनसे बात करिए। It is always a game changer. तो मैंने कहा सर તમારી જરૂરત છે, मैं थोड़ा गुजराती जानता हूँ। तो શું થયું? नहीं सर गेस्ट कैंसिल થઈ ગયો છે, તમે આવી જાઓ सर। तो वो सोचे, मैं आपको बताता हूँ पाँच मिनट बाद। पाँच मिनट बाद तुरंत फोन आता है, Rajdeep जी मैं आ जाता हूँ, लेकिन पहुंचेंगे कैसे ग्रेटर कैलाश? तो मैंने कहा सर टैक्सी लीजिए। तो अच्छा टैक्सी क्या મળશે? अरे नहीं जल्दी सर प्लीज આવી જાઓ તમે। तो Modi जी टैक्सी, वो तो मैंने थोड़ा कभी किसी को कहा कि Modi जी ने ये भी पूछा कि पैसा कौन देगा टैक्सी का, वो तो बात अलग है, वो तो नहीं कहा उन्होंने, पर उन्होंने कहा चलो मैं आ रहा हूं। Modi जी उस टाइम नौ पचपन पर दौड़ते हुए आते हैं, Rajdeep जी आ गया, मैं आ गया, एक तरह से बिल्कुल। और उनकी हमेशा ड्रेसिंग तब भी white kurta, white perfect dress करके आते हैं और टॉपिक पर बहुत अच्छी तरह से बोलते हैं। पर आप सोचिए, वही Narendra Modi जिसके बारे में आज सौरभ आप पूछ रहे हैं media से एक्सेस नहीं है, वो उस जमाने में media और टीवी को जानते थे, उसका क्या महत्व हो सकता है, किस तरह से अपनी एक पहचान बनानी है।